नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल गीता RASOI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पेरेंट्स, आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे कि जब बच्चे का जन्म होता है और बच्चे को मां के दूध की ज़रूरत होती है तो मां के स्तनों में दूध नहीं निकलता है, यानी कम मात्रा में दूध निकलता है कि बच्चा भर, बच्चा जो है भरपूर मात्रा में दूध नहीं ले सकता है और उसका जो पेट है वो भूखा रह जाता है, तो बच्चे की रोने की जोर जोर से बच्चा रोता है भूख के। जैसे कि पेरेंट्स मम्मियों के दूध कम आता है तो वह क्या करती हैं कि धीरे धीरे करके बच्चों का दूध बिल्कुल छुटा देती हैं, मतलब बच्चे को दूध पिलाना बंद कर देती हैं। तो पेरेंट्स, बच्चों का दूध पिलाना बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि छोटा बेबी है, न्यू बॉर्न बेबी है, तो एक चार छः दिन तो बहुत ही दिक्कत मिलती है जब बच्चा जन्म लेता है तो वो जो माँ के स्तन होते हैं तो वो बड़े टाइट हो जाते हैं और टाइट होने के बाद बच्चा जो माँ के निप्पल होते हैं तो वो बच्चा अपने अच्छी तरीके से बच्चा दांतों मुंह में नहीं ले पाता है। तो तीन चार दिन दिक्कत होती है बच्चे को। आपको क्या करना है कि आप अपने स्तनों को गर्म पानी से, गर्म गुनगुना पानी करें और गुनगुना पानी करने के बाद कॉटन के कपड़े को डिप करें उसमें और डिप करने के बाद उस कपड़े को अपने स्तन के चारों तरफ मतलब घुमाएं, घुमाएं और इसको एक दिन नहीं करना है, आपको दिन में कम से कम तीन बार करना है, क्योंकि आपके स्तन और आपका जो स्तन का निप्पल है तो वो हल्का सा मुलायम होगा। जब मुलायम होगा तो बच्चा, बच्चे को अपने हाथ से लेकर के और आपको निप्पल दबाना है, तब बच्चा दूध खींचेगा। जब बच्चा जितना ही दूध खींचे, जितना ही मुंह चलाएगा और बच्चा खींचेगा, उतना ही दूध आपको पर्याप्त मात्रा में भली बात दूध निकलेगा। और कुछ मम्मियाँ ऐसी होती हैं कि जैसे ही वो समझ नहीं पाती हैं कि हमको क्या करना है। अगर बूढ़े बुजुर्ग हैं साथ में तो वो बताएंगे, जैसे मदर इन लॉ है, ये माँ है आपकी, तो वो बताएंगे कि ऐसे से ऐसा करना है। किसी के पास कोई नहीं रहता है तो वो नई नई लड़कियों को समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें, अरे दूध तो निकल ही नहीं रहा, तो बंद कर देती, उनको ऊपर का दूध देने लगती हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करें, बच्चे को अपने स्तन में लगाती रहें और उसको बराबर उसको अपने हाथों से दबा दबा करके उसको मुंह में निचोड़ती रहें। और ऐसा नहीं है कि बच्चे का जो मुंह है पूरा उसी में, मतलब स्तन को उसी में मुंह में रख दें, उसको हल्के से हाथ से उठा करके और बच्चे को वो एक दो दिन का समय लगेगा, बाकी बच्चा इसके बाद में आपका दूध पीने लगेगा। फ्रेंड्स, ऐसा मत करिए कि बच्चे को दूध ना पिलाएँ और हमारा ये कहना है कि बच्चे को समय पर, समय समय पर बराबर दूध को पिलाते रहिए, स्तनपान कराते रहिए। तो जितना ही बच्चा दूध वो स्तनपान करेगा, उतना उतना उससे ज़्यादा ही दूध निकलना आपके शुरू होगा। तो पेरेंट्स, अगर आपके स्तनों में दूध कम आ रहा है तो बच्चे को बिल्कुल दूध बंद मत कराइए और बच्चे को पिलाते रहिए। और हम आपको ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं कि जो कम दूध मात्रा में आ रहा है कि बच्चा भूखा रह जाता है आपका, तो नुस्खा नुस्खा ऐसा बताएँगे कि आपके भरपूर मात्रा में दूध निकलेगा कि आपका बच्चा फटाफट बच्चे का पेट भरेगा और बच्चा बिल्कुल आपका एक ही मंथ में गोलू मोलू सा हो जाएगा। तो ये नुस्खा मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये नुस्खा ज़रूर से ज़रूर करें और इसका जो रिजल्ट है आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो मैं आपके हम तो मैं नुस्खे बताने जा रही हूँ। पहला नुस्खा तो हमारा ये है कि अरहर की दाल में दो स्पून देसी घी डाल करके आप उस दाल को पिएं या उस दाल को खाएं रोटी के साथ, तो आपके स्तनों में भरपूर मात्रा में दूध बढ़ेगा। फ्रेंड्स, बच्चा होने के बाद अगर कम मात्रा में आपके दूध आ रहा है तो आप उड़द की दाल, उड़द की दाल बोलते हैं, कोई उड़द बोलता है, कोई उड़द की दाल बोलते हैं, तो उड़द की दाल का भरपूर मात्रा में प्रयोग करें तो आपका जो स्तन का दूध है तो वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ेगा। और माँ को भी पर्याप्त मात्रा में दूध पीना चाहिए, ताकि अगर दूध पिएंगी और खान पान अपना सही रखेंगी तो आपके जो स्तन में दूध है तो वो भरपूर मात्रा में निकलेगा और बच्चे भरपूर मात्रा में बच्चे का पेट भरेगा और बच्चे का पेट नहीं खाली रहेगा। और और आपको फलों में, फ्रूट्स में क्या लेना है, जैसे कि चीकू हो गया, नाशपाती हो गई और पपीता हो गया, ये आप खूब मतलब खाइए और इससे भी आपकी, आपका जो दूध है, स्तन का दूध है, वो बहुत ही मात्रा में बढ़ेगा। और माँ भी अपने खान पान का अच्छी तरीके से ध्यान रखें। माँ के खान पान से भी जो दूध की मात्रा है तो वो बढ़ती है। तो my dear parents, ऐसे ही बच्चों से जुड़े हुई अच्छे नुस्खे जानने के लिए, अच्छी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर ये वीडियो पसंद आया हो आपको तो एक लाइक ज़रूर से ज़रूर करें और दूसरों से शेयर करें ताकि ये वीडियो आगे से आगे दूसरों तक पहुंचे और दूसरे भी इस तरीके के से।